हेलो दोस्तों सागत है आपका हमारे यट्यूब चनल पर तो गाईस आज की सोड़ों में हम आपको उताने वाले हैं कि रेड़ेमी मॉवाइल में कीबोर्ड पर लगे फोटो को कैसे हटाएं या कैसे डिलीट करें तोगाईस अगर आप चैनल पर पहली बार आया है तो उडियो को लाइक और चैनल को सब्स्क्राइब कर लिजए तोगाईस सबसे पहले आपको मॉवाइल के सेटिंग kami जाना है सेटिंग में जाने के बाद आपको आ जाना है थोड़ा नीचे और जैसे थोड़ा नीचे आएंगे तो आपको एक option मिलेगा additional setting तो गैसे सब ही मुआल में होता है आप चेक लेन आपके फोन में मिल जाएगा तो आपको additional setting पर क्लिक करना है फिर आपको यहां पर keyboard and input method नाम की एक setting मिलेगी इस setting पर click कर देना है चले click करते हैं तो अगर आपके फोन में आपको आदू additional setting नहीं है तो फिर क्या करना है setting में आकर उपर अगर आप search box में क्लिक करके लिखेंगे keyboard and input method तो यहां पर आपको मिल जाएगा आप चेक कर लेना आपके फोन में होगा नीचे उपर मिल जाएगा इस पर click कर देना तो वहीं पर आप आजाएंगे देखिए उसी setting में और यहां पर आने के बाद आपको gboard नाम की एक setting मिल जाएगी देखें gboard पर click करते हैं gboard पर जैसे click करेंगे तो यहां पर theme नाम की setting मिलेगी फिम पर click कर देना है जैसे theme पर click करेंगे तो जो photo set है यहां पर show कर रहा है फोटो हटाने के लिए या डिलीट करने के लिए आप इस फोटो पे एक पर किलिक करेंगे यहाँ पर तो इस प्रकार का आ जाएगा और यहाँ पर डिलीट का एक option मिल जाएगा इस डिलीट वाले option पर किलिक करना है फिर आपको ok कर देना है जैसे ok करेंगे डिलीट हो जाएग ब्लैक तो इस लास्ट वोले अप किलिक कर देंगे तो डाक रहेगा, आप जैसरा सेट करना चाहते हैं वैसा सेट कर लेना, फिर आपको सिंपली गाइस बैक आना है, बैक आने के बाद चलिए की बोर्ड को उपन करते हैं और आपको दिखाते हैं, तो यहां पर भी आप की बो को ओपन करना है फिर आपको यहाँ पर अगर इस प्रकार का कीबोडS ओपन हो तो सबसे पहले दिखिए यहाँ पर हम कुछ टाइब करते हूं उसके नीचे एक आइकन है तीर खाव इस छोटे से आइकन पर क्लिक करना है तो यहां पर सेटिंग आ जाती है कुछ टी के उपर एक सेटिंग का आप्शन है इस सेटिंग पर क्लिक करना है तो आप वहीं आ जाएंगे उसी सेटिंग पर ठीम पर और यहां पर आने के बाद यहां से डिलीट कर सकते हैं जैसा कि मैंने आपको बताया तो वाइस उम्मिद करता हूँ आपको सब को सही तरी के सल में आ गया होगा तो आज की वडियों बस इतना यूडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए एक प्यारा सा कमेंट भी कर दीजिए थैंक्यू